पांच बजे के बॉलेटन के शुरुआत पांच बड़ी खबरों के साथ करेंगे सबसे पहले बात करेंगे वैक्सिनेशन की तो मध्धपरदेश में किस जून से वैक्सिनेशन का महा भ्यान शुरू होने जा रहा है CM शिवराज ने वैक्सिनेशन को लेकर जागरुपता की अपील की है दूसरी खबर 36 गड़ से जहां CM भुपेश ने कांकेर और नारायन पूर को करोडों के वकास कारियों की सौगाद दी तीसरी खबर सुशासन से जुड़ी हुई है जिसमें भुपाल पहले नंबर पर आया है और राइपोराट वे नंबर पर चौती खबर जवलपूर से जहां यूवक कॉंगरस ने डुमना में स्पोर्स सिटी बनाने का विरोध किया यूवक कॉंगरस प्रदेश धक्ष विकरांत भूरिया ने कहा है कि हम जंगल को नष्ट नहीं होने देंगे पांचवी और आखरी खबर क्रिकेट से जुड़ी है जिसमें वर्ल टेस्टी चैंपेंशिप के फाइनल मुकाबले में भारत के 63 टरनों पर दो विकेट गिट चुके है आपको बता दे कि निजुजलेंड ने पहले टॉस जीट कर गेंदवाजी का फैसला लिया था तो इस वक्त की पांच बड़ी खबर आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं पहली खबर मुक्यमंत्री भुपेश बखेल ने सतसगर को सौगाद दी है दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं इसके साथ ही वह कॉंग्रस ने हला बोल किया है और वेक्सिनेशन महा भियान पर मुक्यमंत्री ने सभी को जागरुक करने की अपील की है वाई वर्ट एस चेंपियंशिप फाइनल मुकावला जिसमें भारत के दो विकेट गिर चुके है